डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है कि किसी फ्लावर का फ्लोरल फॉर्मूला या किसी पुष्प का पुष्प सूत्र किस प्रकार से लिखा जाता है। तो सबसे पहले हम पुष्प सूत्र या फ्लोरल फॉर्मूले के डेफिनेशन के बारे में पढ़ते हैं। पुष्प के एक बहुत बड़े वर्णन को एक सूत्र के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। इस सूत्र को हम पुष्प सूत्र या फ्लोरल फॉर्मूला कहते हैं। फ्लोरल फॉर्मूला लिखने के चिन्ह या संकेत या साइन होते हैं, जिनके बारे में हम एक एक करके चर्चा करेंगे। जैसे यदि फ्लावर सहपत्री या ब्रैक्टिएट है तो उसे हम बी आर से डिनोट करते हैं। लेकिन यदि फ्लावर असहपत्री या ई ब्रैक्टिएट है, यानी कि सहपत्र अनुपस्थित है, तो उसे हम ई बी आर से डिनोट करते हैं। अब यदि फ्लावर के अंदर सहपत्रिकाएं भी मौजूद हैं तो हम पुष्प सूत्र में बी आर एल लिखते हैं। यदि फ्लावर त्रिज्या सम्मित या एक्टिनोमॉर्फिक है तो हम एक गोला बना करके उसमें क्रॉस का निशान बना करके इसको डिनोट करते हैं। लेकिन यदि फ्लावर एकव्यास सम्मित या जाइगोमॉर्फिक है तो हम प्रतिशत का निशान जैसा लगाते हैं उससे डिनोट करते हैं। अब यदि फ्लावर द्विलिंगी या हर्मेफ्रोड-, हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल है तो ऐसे फ्लावर को डिनोट करने के लिए हम एक गोला लगाते हैं, उसके ऊपर मेल भाग को प्रदर्शित करने के लिए एरो का निशान तथा फीमेल भाग को प्रदर्शित करने के लिए नीचे की तरफ प्लस का निशान बनाते हैं इस प्रकार से। अब यदि फ्लावर पुंकेसरी या नर पुष्प है या मेल या स्टेमिनेट फ्लावर है तो हम ऐसे फ्लावर को प्रदर्शित करने के लिए गोला और गोले के ऊपर एरो का निशान लगाते हैं। लेकिन यदि फ्लावर स्त्री केसरी या फीमेल फ्लावर है या पिस्टिलेट फ्लावर है तो ऐसे फ्लावर को प्रदर्शित करने के लिए गोले के नीचे प्लस का निशान लगाते हैं। फ्लावर में यदि अनुबाह्यदल पुंज या एपिकैलिक्स प्रेजेंट है तो इसे हम ई पी आई के से डिनोट करते हैं। फ्लावर में कैलिक्स या बाह्यदल पुंज को प्रदर्शित करने के लिए के लिखा जाता है। दलपुंज या कोरोला को प्रदर्शित करने के लिए सी से डिनोट करते हैं। पुमंग या एंड्रोशियम को ए से डिनोट करते हैं। जायांग या गाइनोशियम को हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं। पेरियंथ या परिदल पुंज को हम पी से डिनोट करते हैं।
बंध्य पुंकेसर या स्टेमिनोड्स को हम एस टी डी से डिनोट करते हैं। अब यदि पुंकेसर दल लग्न या एपिपेटलस होते हैं तो हम इसको सी और ए अर्थात कोरोला और एंड्रोशियम दोनों को लिख करके उनके ऊपर एक आर्क लगा करके प्रदर्शित करते हैं। परिदल लग्न या एपिफिलस यानी कि जब एंड्रोशियम और परिदल पुंज के बीच में यदि आसंजन है तो हम पी और ए के बीच में आर्क लगा करके इसे डिनोट करते हैं। अब यदि अंडाशय ऊर्ध्ववर्ती है या सुपीरियर ओवरी है तो हम जी, कैपिटल जी लिख करके उसके नीचे अंडरलाइन कर देते हैं। और यदि अंडाशय अधोवर्ती है या इंफीरियर ओवरी है तो कैपिटल जी के ऊपर एक अनुप्रस्थ लाइन लगा देते हैं। यदि अंडाशय अर्ध अधोवर्ती है या सेमी इंफीरियर ओवरी है तो हम कैपिटल जी लिख करके उसके ठीक सामने की तरफ एक अनुप्रस्थ लाइन खींच देते हैं। तो ये सिंबल्स या चिन्ह थे जिनको हम पुष्प सूत्र लिखते समय प्रयुक्त करते हैं। अब किस प्रकार से पुष्प सूत्र लिखा जाता है? पुष्प सूत्र लिखते समय सबसे पहले उपयुक्त चिन्ह या सिंबल को लिखते हैं और इसके पश्चात भागों की संख्या अंकों में लिखी जाती है। जब भाग पृथक होते हैं तो अंक को उसी प्रकार से रहने देते हैं, परंतु यदि वे संयुक्त होते हैं तो अंक को हम कोष्ठक में लिखते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए यदि हमें दलपुंज के बारे में लिखना है तो दलपुंज को हम या कोरोला को हम सी से डिनोट करते हैं तो हम इसका सिंबल सी बना देंगे। अब यदि दलपुंज में दलों की संख्या पाँच है तो हम इस तरह से फाइव लिख देंगे। यदि ये पृथक पृथक होते हैं पाँचों ही दल तो हम इस संख्या को ऐसे ही रहने देते हैं, लेकिन यदि ये पाँचों दल एक दूसरे से संयुक्त होते हैं तो हम इस संख्या के आगे या इस अंक के को कोष्ठक में बंद कर देते हैं। विभिन्न चक्रों के सदस्यों में आसंजन या एडेजन चिन्हों के शीर्षों को चंद्राकार रेखा या आर्क से जोड़ करके प्रदर्शित करते हैं। आसंजन या एडेजन हम दो अलग-अलग पुष्प चक्रों के संयोजन को कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल, दल लग्न पुंकेसरों को हम इस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं कि कोरोला को हम सी से प्रदर्शित करते हैं और एंड्रोशियम को हम ए से प्रदर्शित करते हैं। अब यदि एंड्रोशियम और कोरोला के सदस्य आपस में जुड़े हुए हैं या पुंकेसर जो है वो दलों से जुड़े हुए हैं तो हम इन दोनों के बीच में एक अर्धचंद्राकार रेखा या आर्क से जोड़ करके प्रदर्शित करते हैं। अब अंडाशय की स्थिति को जब वह ऊर्ध्ववर्ती या सुपीरियर होता है तो हम जायांग के सिंबल कैपिटल जी के नीचे एक अनुप्रस्थ रेखा खींच करके प्रदर्शित करते हैं। जैसे ये गाइनोशियम का सिंबल है कैपिटल जी, और यदि अंडाशय ऊर्ध्ववर्ती या सुपीरियर होता है तो हम इसके नीचे एक अनुप्रस्थ रेखा खींच करके प्रदर्शित करते हैं। लेकिन जब अंडाशय की स्थिति अधोवर्ती या इंफीरियर होती है तो जायांग के सिंबल कैपिटल जी के ऊपर की तरफ एक अनुप्रस्थ रेखा खींची जाती है। जैसे ये जायांग का सिंबल है जी, और यदि अंडाशय इंफीरियर या अधोवर्ती है तो इसको प्रदर्शित करने के लिए हम इस जी के ऊपर एक अनुप्रस्थ रेखा खींचेंगे। लेकिन यदि अंडाशय अर्ध अधोवर्ती या हाफ इंफीरियर है तो हम जायांग के जी के सामने एक अनुप्रस्थ रेखा खींचकर प्रदर्शित करते हैं। जैसे ये गाइनोशियम का कैपिटल जी है और यदि अंडाशय की स्थिति अर्ध अधोवर्ती या हाफ इंफीरियर है तो हम इस जी के सामने की तरफ एक अनुप्रस्थ रेखा खींच करके प्रदर्शित करते हैं।